नमस्कार, स्वागत है आपका adhyayan mantra के इस YouTube प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं नेहा और आप हैं हैशटैग बच्चा पार्टी। जिस नोटिफिकेशन का आपको बेसब्री से इंतजार था वो आ ही चुका है। विगत रात की बात हुई थी कि रात में नोटिफिकेशन आ जाएगा, यानी कि ये जो नोटिफिकेशन आपके समक्ष दिखाई दे रहा है ये 20 अप्रैल 2024 का है, यानी कि कल रात में ये नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। तो इस नोटिफिकेशन में क्या खास है? कुछ एक बहुत बड़ा बदलाव आया सामने। वो बड़ा बदलाव क्या है, सबसे पहले उस पर बात करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि किस दिन पर परीक्षा होगी और कब से कब तक एप्लीकेशन फॉर्म भरे जा सकते हैं। सबसे बड़ा बदलाव आप देखिए कि यहां पर दिया गया है कि ये जो तिरासी सब्जेक्ट्स के जो पेपर होते हैं नेट के, वो होंगे इस बार किस तरीके से, किस मोड में, ओएमआर शीट पर, यानी कि पेन और पेपर मोड में होंगे। जबकि ये पेपर पहले जो होते आए हैं वो सीबीटी मोड में होते आए हैं, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट था। तो एक बड़ा बदलाव हुआ ना, ये ओएमआर शीट पर फिर से एग्जाम शुरू हो गया, क्योंकि जब तक सीबीएसई पेपर ले रही थी तब तक तो ओएमआर शीट पर चल रहा था, लेकिन एनटीए ने सीबीटी मोड में लेना एग्जाम शुरू कर दिया था। यदि मैं इसकी प्रूफ दिखाऊं तो ये देखिए, आप यहां पर देखिए कि नेट दिसंबर का जो एप्लीकेशन फॉर्म आया था 30 सितंबर 2023 को, उसमें ये जो मोड है वो क्या था, सीबीटी मोड। यानी कि इस बार हो गया है बहुत बड़ा बदलाव। सीबीटी मोड में आप मार्क फॉर रिव्यू और फिर आप आगे बढ़ जाते थे यदि आपको कोई प्रश्न समझ में नहीं आता था तो। लेकिन यहां पर पेन एंड पेपर मोड में आप गलती नहीं कर सकते हैं। यदि आपने गलत कर दिया तो फिर उसके सुधार का कोई दूसरा मौका आपको नहीं मिलेगा, जैसा कि सीबीटी मोड में आपको सुधार का मौका मिल जाता था। तो फिर ध्यान से अपने सवालों को सही तरीके से उत्तर दीजिएगा। दूसरी बात, अब हम यहां पर आते हैं कि कब कब आपको ध्यान देना है कि जो डेट है वो क्या होंगे। अभी तक जो पेपर होते आए हैं वो एलिजिबल किसके लिए होता था, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए और जेआरएफ के लिए अवार्ड मिलता था। लेकिन जैसा कि कुछ दिनों पहले नोटिफिकेशन आया था कि एनटीए नेट का पेपर जो होगा वो अब पीएचडी के एडमिशन के लिए भी होगा। तो यहां पर इस नोटिफिकेशन में ये मेंशन कर दिया गया है कि असिस्टेंट प्रोफेसर के साथ जेआरएफ के अवार्ड के साथ साथ ये पीएचडी में एडमिशन के लिए भी होगा, यानी कि यदि आप ये रिजल्ट प्राप्त करते हैं तो आप तीनों हासिल कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, जो submission of online application form है वो कब से कब तक होगा, 20 अप्रैल से 10 मई तक, यानी कि 10 मई तक रात के ग्यारह बजकर पचास मिनट तक आप ये एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। दूसरी बात, last date for submission of examination fee कब लास्ट डे होगा?
ये होगा 11 मई से लेकर 12 मई। ये एग्जामिनेशन फी का लास्ट डेट है, ध्यान रखिएगा, एप्लीकेशन फॉर्म का नहीं। फी आप भर सकते हैं 12 मई तक, कितने बजे रात तक? ग्यारह बज के पचास मिनट तक। Correction in the particulars of in online application form, ये जो कभी हो जाता है कि कुछ चूक रह गई या कभी स्पेलिंग में एरर हो गया, कुछ करेक्शन करना है, तो वो करेक्शन के लिए भी विंडो ओपन होगा और वो होगा 13 मई से लेकर 15 मई के बीच में। अब एग्जामिनेशन सेंटर के विषय में और एडमिट कार्ड कब आएगा वेबसाइट पर, एनटीए के ऑफिशियल वेबसाइट पर, वो बाद में अनाउंस किया जाएगा, नोटिफिकेशन आ जाएगी। लेकिन डेट ऑफ जो एग्जामिनेशन होगा, परीक्षा की तिथि सिर्फ और सिर्फ एक ही दिन है, यानी कि इन तिरासी विषयों का जो परीक्षा होगा वो कब होगा? 16 जून को होगा। आप देखिए 16 जून यहां पर तिथि निर्धारित की गई है और डेट, ये जो सेंटर होंगे, डेट होगा, किस शिफ्ट में कौन सा एग्जाम होगा, वो सारा अनाउंस बाद में होगा। आपको ये पूरी जानकारी, यानी कि कोई भी नोटिफिकेशन आएगी तो आपको सर्च करना है ugcnet.nta.ac.in पर, यहां पर आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। अब देखिए 16 जून की बात आई, यहां पर मैंने क्या कहा कि सिर्फ और सिर्फ एक ही दिन में होगा, ऐसा इस नोटिफिकेशन में दिया गया है। लेकिन पहले जो एग्जाम होते थे वो कुछ दिनों में पूर्ण किए जाते थे। जैसे उदाहरण आपको मैं दिखा ही रही हूं नेट दिसंबर का, तो चलिए यहीं पर बात करते हैं। जैसे यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि ये जो एग्जाम हो रहा था वो 6 दिसंबर से लेकर 22 दिसंबर तक हुआ, यानी कि इतने दिनों में इसका समापन हुआ तिरासी विषयों का। लेकिन अभी क्या है, एक ही दिन में होगा। अब चलिए यहां पर चलते हैं और क्या बात हुई है यहां पर, ये देखिए जो फी होगा वो होगा जनरल के लिए ग्यारह सौ पचास रुपए, जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी एनसीएल छह सौ रुपए, SC ST PWD third gender तीन सौ पच्चीस रुपए, ठीक है। और ऑफिशियल वेबसाइट की जानकारी तो हमने आपको दे ही दी है, और कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएगा। अब इसके अलावा एक और बहुत बड़ा चेंज, वो चेंज क्या है, चलिए इस पर बात करते हैं। और ये है चेंज कि जो हमारे यूजीसी के चेयरमैन हैं जगदेश कुमार जी, उन्होंने अप्रैल 19 को एक ट्वीट किया था। वो ट्वीट ये था कि जो लोग फोर ईयर कोर्स में, बैचलर डिग्री कोर्स में हैं, वो लोग भी एलिजिबल होंगे ugc net form भरने के लिए। यानी कि जो बच्चे एट्थ सेमेस्टर में हैं या फाइनल ईयर में हैं, आप देखिए यहां पर नोट की गई है बात कि जो बैचलर डिग्री में है लास्ट सेमेस्टर, यानी कि एट्थ सेमेस्टर या लास्ट ईयर, वो भी अप्लाई कर सकते हैं ugc net का form. Four year bachelor degree के लिए ये अलाउड है।
चलिए अब चलते हैं हम लोग वेबसाइट पर। वेबसाइट पर भी कुछ जानकारी यहाँ पर आपको देखने मिलेगी और वो जानकारी ये है कि ugc net june 2024 का रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है। यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म आते के साथ कहा गया है ना कि फॉर्म शुरू हो जाएगा, तो शुरू हो गया। अब चलिए यहाँ पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपको नजर आएगी कुछ बातें। यहाँ पर देखिए अप्लाई फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, ठीक है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है। आप जब रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको लॉगिन और पासवर्ड मिल जाएगा। तो यहाँ पर दिया गया है new new candidate register here, तो आप पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे। यदि आपने रजिस्टर कर लिया है तो आप लॉगिन और पासवर्ड के साथ आगे बढ़ेंगे और उसके बाद, ठीक है, आप अपने एप्लीकेशन को सबमिट करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, आप रजिस्टर करेंगे तो आपको मिल जाएगा application number, password, security pin आपको डालना है और फिर लॉगिन करना है। यहाँ पर तीन स्टेप्स होंगे फॉर्म भरने के, वो होंगे पहले तो रजिस्ट्रेशन, दूसरा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, अपनी सारी डिटेल आपको डालनी है यहाँ पर, और लास्ट में आपको पेमेंट करना होगा, पे एग्जामिनेशन फी, जो फी हमने आपको बताया जो वेबसाइट पे मेंशन है अलग-अलग के लिए, तो उनको आपको भरना होगा और इस तरीके से आपका फॉर्म कंप्लीट होगा और आपके पास पीडीएफ आप डाउनलोड कर लेंगे एप्लीकेशन फॉर्म की, और उसी एप्लीकेशन नंबर से एडमिट कार्ड जब इशू होगा तब आप वहां पर एडमिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। तो ये थी ना आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण जानकारी। तो हमारे साथ बने रहिएगा adhyayan mantra के इस चैनल पर। और हाँ, ugc net की क्लासेस शुरू कर दी गई है। किस वेब, किस YouTube Channel पर? TGT, PGT and NET by Adhyayan Mantra, जो कि समर्पित है टीजीटी, पीजीटी और ugc net के लिए। कुछ विषयों में हमारे यहाँ पर क्लासेस दी जाती हैं। आप इस चैनल के साथ आज ही जुड़िए और जिस विषय के भी हैं आप, आप उसमें क्लास कर सकते हैं। तो हमारे साथ बने रहिए और बहुत-बहुत धन्यवाद।